Solvent Extractors Association of India C ने कहा है कि 2024 से 25 के वर्तमान मार्केटिंग सीजन नवंबर अक्टूबर के दौरान भारत में वनस्पति तेलों का आयात घटकर 150 लाख टन के करीब सिमट सकता है, जो 2023 से 24 सीजन के अनुमानित आयात 160 लाख टन से 10 लाख टन तथा 2022 से 23 सीजन के रिकॉर्ड आयात एक सौ पैंसठ लाख टन से 15 लाख टन कम है। एसोसिएशन के मुताबिक मौसम की अनुकूल स्थिति के कारण इस बार तिलहन फसलों का घरेलू उत्पादन बढ़ने की उम्मीद है, जिससे खाद्य तेलों का बेहतर उत्पादन होगा और विदेशों से इसके आयात की आवश्यकता घट जाएगी। एसोसिएशन के कार्यकारी निदेशक के अनुसार फसलों की शानदार स्थिति को देखते हुए 2024 से 25 के पूरे मार्केटिंग सीजन के दौरान तिलहनों का कुल घरेलू उत्पादन 30 से 40 लाख टन तक बढ़ने की उम्मीद है, जिससे घरेलू मांग को पूरा करने के बाद करीब 10 लाख टन का अधिशेष स्टॉक बच सकता है। इंडोनेशिया के बाली में आयोजित पाम तेल कॉन्फ्रेंस में बोलते हुए सी के कार्यकारी निदेशक ने कहा कि मौसम एवं मानसून की हालत अनुकूल रहने से भारत में चालू वर्ष के दौरान सोयाबीन तथा मूंगफली की उपज दर एवं पैदावार में भारी सुधार आया है, जबकि रबी सीजन में sarson का उत्पादन भी बढ़ने की संभावना है। 2023 से 24 के मार्केटिंग सीजन के दौरान भारत में पाम तेल का आयात घटकर बानवे लाख टन पर सिमटने का अनुमान है, जो 2022 से 23 सीजन के आयात अट्ठानवे लाख टन से 6 लाख टन कम है। दूसरी ओर सूरजमुखी तेल का आयात इसी अवधि में 29 लाख टन से बढ़कर 35 लाख टन पर पहुंचने की संभावना है। पाम तेल का भाव ऊंचा होने से भारतीय आयातकों द्वारा सूरजमुखी तेल का आयात बढ़ाने पर जोर दिया गया। भारत में खाद्य तेलों के कुल आयात में पाम तेल की भागीदारी करीब 60 प्रतिशत रहती है। चालू वर्ष के दौरान मलेशिया में पाम तेल का बेंचमार्क मूल्य लगभग 30 प्रतिशत ऊंचा हो गया, जिससे इसकी खरीद में भारतीय आयातकों की दिलचस्पी घट गई। सितंबर की तुलना में अक्टूबर के दौरान भारत में पाम तेल का आयात उनसठ प्रतिशत बढ़ गया, क्योंकि वहां जोरदार त्योहारी मांग बनी हुई थी। Bureau report, Market Times TV.